स्वागत है आप सबका दूसरे टी ट्वेंटी आई के अंदर। फिर से आपको एक बहुत ही बढ़िया मैच देखने को मिलेगा between Ireland and South Africa. खेला जाएगा शेख जायद स्टेडियम अबू धाबी के अंदर, जहां पर पहला टी ट्वेंटी मैच हुआ था। इवन जो तीन मैचेस ओडीआई सीरीज के इसी वेन्यू के ऊपर खेले जाएंगे। मैच टाइमिंग है रात के नौ बजे। तो सबसे पहले पिछले मैच के समरी देखते हैं। साउथ अफ्रीका ने टॉस जीता और पहले फैसला किया गेंदबाजी का। आयरलैंड ने जवाब के अंदर एक सौ बहत्तर का टारगेट दिया आठ विकेट के नुकसान पे। कर्टिस कैम्फर आते हैं, उनचालीस रन की पारी खेलते हैं छत्तीस गेंदों में। नील रॉक ने सैंतीस किया अट्ठाईस गेंदों में। जॉर्ज डॉकरेल ने इक्कीस किया सोलह गेंदों में। रॉस आदिर ने क्विक फायर स्टार्ट दिलाया था, मात्र अठारह रन बनाए दस गेंदों के अंदर। पैट्रिक कूगर, मतलब क्या ही कहने भाई के बारे में, जिसने पिछला मैच देखा होगा, मैंने जो टीम कवर करी उसको याद होगा, चार विकेट निकाले। लास्ट ओवर के अंदर इसने तीन विकेट निकाल दिए थे। मैं सोच रहा था ऑटोनल बटमन आएंगे वहाँ बॉलिंग कराने। विहान मुल्डर को एक विकेट मिला पंद्रह रन दे के दौर में, और पीटर नखाबा ब्यॉन फोर्टिन को एक एक सफलता मिली। साउथ अफ्रीका चेस करने आती और बड़े आसानी से इस टारगेट को चेस कर लिया। करीबन चौदह बॉल रहते, ठीक है। रिकल्टन ने छिहत्तर किया, कमाल की पारी थी। रिजा ने इक्यावन किया, फिर से उन्होंने समय लिया जहाँ आमतौर पर लेते हैं। ब्रिजगेन उन्नीस किया नाबाद, एडन मार्करम ने सत्रह किया नाबाद। क्रेग यंग और मार्क आदिर यह दो सफल गेंदबाज रहे और साउथ अफ्रीका पहले टी ट्वेंटी आई को आठ विकेट से जीत जाती है और दो मैच की श्रृंखला को एक जीरो से लीड कर रही है। इसके बाद हम जाएंगे दो अक्टूबर को पहले ओडीआई के लिए इसी वेन्यू के ऊपर, जो शाम के पाँच बजे शुरू होगा। तो इस वीडियो में डिस्कस क्या करेंगे, सबसे पहले पिच के बारे में बात करूंगा। यहाँ की पिच बहुत ज़्यादा अलग थी इस कंपेयर टू जो हम शेख जायद स्टेडियम अबू धाबी के अंदर देखते हैं। ग्रास थी पिच के ऊपर, इसके बारे में डिटेल से बात करेंगे। हर एक प्लेयर के स्टैट्स है। टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लो, फायदा क्या है। लाइनअप्स के बाद कोई भी अपडेट आएगी टेलीग्राम पे दे दूंगा, इसका लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन और नीचे कमेंट सेक्शन में दिया हुआ है। चलता है पिच रिपोर्ट की तरफ। तो शेख जायद स्टेडियम के ऊपर मैच है, जहां पर सत्ताईस सितंबर को मैच हुआ था। आई मीन पिछला ही मैच हुआ था आयरलैंड वर्सेस साउथ अफ्रीका का, जिसकी मैच समरी हमने देखी थी। एक सौ बहत्तर बनाया था आयरलैंड ने, साउथ अफ्रीका ने चौदह बॉल रहते चेस किया आठ विकेट से। इससे पहले I L T twenty के मैचेस हुए थे। एलिमिनेटर मैच था Dubai versus Abu Dhabi Knight Riders का, जिसमें वन एटी एट बना, चेस नहीं हुआ, टीम एक सौ तीन पे सिमट गई। वन फोर्टी सेवन बना, चेस नहीं हुआ। नाइन्टी फोर बना, चेस हो गया। वन एटी एट बना, चेस नहीं हुआ। वन एटी थ्री बना, चेस नहीं हुआ। आयरलैंड यहाँ पर इक्कीस में से पंद्रह मैचेस जीती है, साउथ अफ्रीका पाँच में से चार मैचेस जीती है। और जो पिछले बारह मैचेस इस वेन्यू के ऊपर हुए हैं उसमें बैटिंग फर्स्ट पाँच और चेस करते हुए करीबन सात मैचेस जीते गए। तो हल्का सा चेसिंग की तरफ बायस्ड होता है। और जो लास्ट मैच था आयरलैंड साउथ अफ्रीका का, उस मैच में आठ विकेट पेस, दो विकेट स्पिन ने निकाले थे। ब्यॉन फोर्टेन और नक्काबा पीटर ने एक एक निकाला था।
जो लास्ट छः मैच में पेसर्स ने पैंतालीस विकेट निकाला, पहली पारी में पच्चीस, दूसरी पारी में बीस, राइट आर्म पेसर तीस, लेफ्ट आर्म पेसर पंद्रह, स्पिनर्स के सैंतीस विकेट है। पहली पारी में उन्नीस, दूसरी पारी में अठारह, ऑफ स्पिनर्स का आठ है, लेग स्पिनर्स का बारह, चाइनामैन का छः, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स स्पिनर्स का ग्यारह विकेट है। तो और जो पिछले मैच की पिच थी ना, उसको देख के आपको लगेगा कि बहुत ही ज़्यादा डिफरेंट पिच थी। ये देखो आप, ग्रास थी इस पिच के ऊपर अच्छी खासी, जो हम देखते हैं स्पेशली आयरलैंड के अंदर या फिर जो यूरोपियन कंट्रीज़ है वहाँ पर हम देखते हैं तो ऐसी पिचेस देखने को मिलती है। देखो अच्छी खासी ग्रास थी, वरना ऐसी पिचेस पे मैचेस खेले जाते हैं दुबई में या अबू धाबी में, बट ये पिच थी भाई साहब ऐसी हरी भरी। तो ये भी आपको ध्यान रखना है कि ग्रास थी और इस पिच पे हल्का सा जिप भी देखने को मिला था पेसर्स के थ्रू, बट ओवरऑल है फ्लैट डेक जहाँ पे स्कोरिंग बहुत ईजी होगी, आपको ध्यान रखना है। ये पूरा स्टेडियम का व्यू था लास्ट मैच के अंदर। इससे पहले जब यहाँ पे I L T twenty के मैचेस हुए थे एलिमिनेटर का, तब ये पिच के बारे में डिस्कस किया था, तो इतनी ड्राई पिच थी है। डायमेंशंस लास्ट गेम में सिक्सटी सिक्स सिक्सटी नाइन थे, यहाँ पे आपको सेवेंटी थ्री दिख रहा है क्योंकि ये एशिया कप का है, और सामने seventy five metre square bound, सामने की तरफ बाउंड्री थी। वेदर फोरकास्ट देखना यार, क्लियर है, दुबई में कहाँ, अबू धाबी में कहाँ दिक्कत आएगी, एकदम बढ़िया। शाम के सात बजे मैच शुरू होगा वहाँ और थर्टी फोर डिग्री सेल्सियस है, बहुत ज़्यादा गर्मी है। दोनों टीम्स ने आपस में छः मैचेस खेले हैं आज तक टी ट्वेंटी फॉर्मेट के अंदर और छः के छः साउथ अफ्रीका जीती। पॉल स्टर्लिंग रॉस आदिर ओपन करेंगे, हैरी टेक्टर वन डाउन, फिर आपको कर्टिस कैम्फर दिखेंगे, फिर आएंगे Dockrell, Neil Rock wicket keeper बल्लेबाज, ये भी ऊपर आ जाते हैं, जो डॉकरेल और नीचे चले जाते हैं। मार्क आदिर, ग्राम हम आ सकता है इस गेम में instead of Fionn Hand, Craig Young, Matthew Humphreys ने ठीक ठाक बॉलिंग कराई थी स्टार्टिंग में, बेन वाइट आपको दिखेंगे। रीजा रिकल्टन ओपन करते हैं, ब्रिट्स के वन डाउन, एडन मार्करम, स्टब्स आएंगे, Wiaan Mulder, Patrick Kruger, Bjorn Fortuin, Lizaad, Ottniel Baartman, Ngidi आपको दिख सकते हैं इस गेम में instead of Nqaba Peter. Paul Stirling छह मैचेस खेल चुका है हेड टू हेड के अंदर, कुल मिला के 91 रन है, फॉर्म इसका कंसर्न ही रहा है इंटरनेशनली, और हमने बात भी करी है बहुत बड़ा कर्स होता है आयरलैंड के जब कोई प्लेयर कप्तानी करता है। मैंने बालबरी से रन्स बनते हुए नहीं देखे, जैसे उसने कप्तानी छोड़ी थी उसके बाद उसने बहुत अच्छे रन्स बनाए थे। Same for the Paul Stirling, बीस मैचेस में छः सौ चार रन है, इस वेन्यू पे इकतीस की औसत है। Ross Adair अठारह run batting first last game में, इससे पहले भी अच्छे टच में था, अठारह, फिफ्टी सेवन, छत्तीस, पंद्रह, चौंसठ, एक सौ सोलह, वही फॉर्म इसने पिछले गेम में दिखाया और क्रिकेटिंग शॉट्स खेले थे, यानी अंधाधुंध मार रहा था, सामने वी में बहुत अच्छा खेल रहा था, फिर सामने फील्डर लगा दिया वियान मुल्डर ने और वहाँ कैच आउट हो गया ये। हैरी टेक्टर एक्स टी छः मैचेस में सौ रन है, ओवरऑल हेड टू हेड में वेन्यू के ऊपर सात मैच में चौंसठ रन है इस भाई के। वैसे ये भी ठीक ठाक टच में दिखा था, चार चौके मारे थे इसने सोलह रन की पारी में। कर्टिस कैम्फर तीन मैचेस में सिक्सटी एट रन है, सौ का स्ट्राइक रेट, लास्ट गेम में हाईएस्ट रन स्कोरर था इस टीम के लिए। वेन्यू के ऊपर तीन मैचेस में अस्सी रन है, जैसे आप देख सकते हैं इनिंग्स वाइज।
बॉलिंग करा सकता था इस विकेट के ऊपर, अच्छा खासा भाई को जिप मिलता, बट I don't know इसने क्यों बॉलिंग नहीं कराई थी वहाँ। नील रॉक का सैंतीस है ओवरऑल हेड टू हेड, और वेन्यू के ऊपर तीन मैच में अड़तीस रन से एक भी कैच नहीं पकड़ा था लास्ट गेम में। एक कैच आया था जो कर्टस कैम्फर ने लिया था। डॉकरेल का पाँच मैचेस में एट्टी नाइन रन है, जीरो विकेट है। वेन्यू पे अठारह मैच में तिरपन रन है, <clears throat> बारह विकेट है और फॉर्म इतना खास नहीं है भाई का। मार्क आदिर एवरग्रीन प्लेयर, ज़्यादा बात नहीं करूँगा, लेके चलो। फ्योन हैंड बहुत एक्सपेंसिव रहा लास्ट गेम के अंदर, रिसेंट फॉर्म ठीक रहा था, बॉलिंग फर्स्ट में ट्राई कर सकते हो, बॉलिंग सेकंड में थोड़ा सा रिस्की है। मैथ्यू हम्फ्रेस विकेटलेस रहा, वैसे कोई खास फॉर्म में आया नहीं था ये। क्रेग यंग बॉलिंग फर्स्ट में जरूर ट्राई करिए, वेन्यू के ऊपर तीन मैच में छः विकेट है और बॉलिंग सेकंड के अंदर दो मैचेस में तीन, ओवरऑल पाँच मैचों में नौ विकेट है। Ben White head to head में दो मैच में wicketless, same for the venue. Garth Delaney available नहीं है। लॉकन टकर, गैविन हॉय नंबर देख सकते हो, अच्छे फॉर्म में था, लेग स्पिनर खिलाया जाना चाहिए था मेरे हिसाब से, बट पिच पे स्पिन नहीं है और ऊपर से आप फ्रिस्ट स्पिनर को खिला रहे हो जिसको टर्न चाहिए रहता है, मुश्किल है थोड़ा। ये डिजर्व करता है ग्यारह में आना, ग्राम हमें अच्छा बॉलर है। पिछले गेम में मैथ्यू हम्फ्रीस ने पहला, सातवां, नौवां, पंद्रहवां डाला, मार्क आदिर दूसरा, चौथा, चौदहवां, अठारहवां, क्रेग यंग तीसरा, पांचवा, तेरहवां, फ्योन छठवां, बारहवां, सत्रहवां, बेन वाइट का आठवां, ग्यारहवां, सोलहवां, टेक्टर का दसवां ओवर था। रियान रिकल्टन छिहत्तर, सेम फॉर द वेन्यू, अच्छे टच में था ये रिसेंटली, देखते हैं। रीज़ा भी बहुत इंपॉर्टेंट है, चार मैचेस में दो सौ छत्तीस रन है, वेन्यू के ऊपर दो मैच में पचपन। मैथ्यू ब्रीट्ज़के उन्नीस के नाबाद चेस के ऊपर, ये भी एक अच्छी पारी खेल के जा सकता है बैटिंग फर्स्ट में या फिर बैटिंग सेकंड में भी वन डाउन तो खेल ही रहा है, बैटिंग तो आई मोस्टली आई जाती है भाई की। एडन मार्करम का छः मैचेस में डेढ़ सौ रन है एटवुड के अंदर, वेन्यू के ऊपर चार मैचेस में नाइन्टी नाइन रन है, जीरो विकेट है। स्टब्स दो मैचेस में चौबीस रन है, वेन्यू के ऊपर एक मैच खेला बट बैटिंग नहीं आई थी। भाई सांस लेने में दिक्कत हो रही है सीरियसली में, एक नाक से सांस ही नहीं आ रही है, आ, मतलब जुकाम की वजह से बंद है, इसलिए बार बार मेरे को ऐसा करना पड़ रहा है, तो एडजस्ट कर लेना थोड़ा सा इस बार। वियान मुल्डर का एक मैच में एक विकेट है बॉलिंग फर्स्ट, और जो लास्ट मैच में आया था इसी वेन्यू के ऊपर दो ओवर का स्पेल था, कुछ पंद्रह रन दिए थे। पैट्रिक कुगर ने चार विकेट निकाला और ठीक ठाक इनका टी ट्वेंटी करियर रहा है, पाँच मैचों के अंदर छियासठ रन और कुल मिला के छः विकेट है, इससे बढ़िया क्या ही हो सकता है। वेरिएशंस अच्छे हैं, विकेट टू विकेट डालते हैं। बियॉन फोर्टीन का तीन मैचेस में चार विकेट है, वेन्यू पे एक में एक बॉलिंग फर्स्ट। नकाबा पीटर को भी एक विकेट मिला था लास्ट गेम में, अच्छा लेग स्पिनर है ये, बस लास्ट गेम में कंट्रोल नहीं था बहुत, इसने फुलर लेंथ वाली बॉल डाली थी, फुल टॉस डाली थी। लेजार्ड का तीन में दो विकेट, लास्ट गेम में बहुत एक्सपेंसिव रहा, विकेटलेस भी गया बॉलिंग फर्स्ट। ऑटनल बर्टमैन भी एक्सपेंसिव जाते हैं अपने थर्ड ओवर के अंदर, जहाँ पर इन्होंने दो छक्के खाए थे डॉकरेल और कैम्फर से, एक एक विकेट है वेन्यू के ऊपर। बॉलिंग फर्स्ट, एंगडी खेलेंगे तो बहुत इंपॉर्टेंट रहेंगे। चार में पाँच विकेट है, अंडर सिक्स इकोनॉमी है, वेन्यू के ऊपर दो मैच में छः विकेट है। एंदिले नामदेव बग अच्छे बॉलर हैं ये भी। इस विकेट पे इसको जिप पक्का मिलेगा अगर वही सेम पिच रही है ऐसी। Jason Smith as a batter खेलते हैं मोस्टली। तो पिछले गेम में लिजार्ड ने पहला, छठवां, उन्नीसवां डाला, मुल्डर का दूसरा, चौथा, बटमैन का तीसरा, पांचवा, सत्रहवां, बीसवां भी मिलता, बट भाई साहब सत्रह ओवर में बहुत रन खा गया था। बेन फोर्टन का सातवां, नौवां, तेरहवां, पंद्रहवां, क्रूगर का आठवां, बारहवां, अठारहवां, बीसवां, मतलब बहुत अच्छा स्पेल रहा इसका भी। एडन मार्करम का दसवां, नकाबा पीटर का ग्यारहवां, तेरहवां, सोलहवां था। पॉल स्टर्लिंग का कोई मैचअप नहीं है, मैचअप इनका खुद के साथ है। रॉस आदिर वर्सेस मुल्डर, फिर से आपको एक मैचअप देखने को मिलेगा। पाँच गेंद चार रन एक इनिंग्स में एक बार आउट किया है। Lorcan Tucker versus Bjorn Fortuin Mulder, Harry Tector का भी कोई मैचअप नहीं है ऐसा स्पेशल। बस ये दोनों प्लेयर थे ना, आई I mean mean, तीनों, हैरी टेक्टर, डॉकरेल, कैम्फर, इन्होंने थोड़ा सा स्ट्रगल किया था बॉन फोर्टेन के सामने, कई जो अंदर वाली गेंद आ रही थी। और तो मैचअप क्या ही है मैं जो आपको बताऊं। रिकल्टन वर्सेस आदिर, नौ बॉल ग्यारह रन एक इनिंग्स में एक बार आउट किया। रीजा वर्सेस क्रेग यंग, चौदह बॉल सत्रह रन दो पारी में एक बार आउट किया है। Aiden Markram versus Mark Adair, Craig Young, normal matchup यार सारे। अट्ठाईस percent G S T free, तीस परसेंट टी डी एस फ्री आपको देखने को मिलता है विजनल के ऊपर। स्मॉल लीग आप खेल सकते हैं, मैं खुद यहाँ पे खेलता हूँ और one of the best application है। जहाँ पर आप खेल रहे हो खेलते रहो, बट अगर आपको लगता है कहीं चेंज करने की जरूरत है तो आप ट्राई करके देख लेना। ये भी नहीं कहूँगा आप हमेशा यहीं पर खेलो, क्योंकि सबके लिए आइडियल कंडीशंस अलग अलग होती है। Common captain Aiden Markram, Mark Adair होंगे, लिंक मैंने नीचे दिया है, रेफर कोड Stats Guruji है। रीजा हेंड्रिक्स को भी ग्रैंड लीग में रोटेट करिए, जो सेम हमने लास्ट टाइम बात करी थी। रिकल्टन, ऑटोनल बैटमैन पैट्रिक क्रूगर फिर से आपके लिए एक स्पेशल पिक रहेंगे ग्रैंड लीग के लिए। आपसे अगर पहले बॉलिंग कर रही है साउथ अफ्रीका, रिकल्टन को ले लीजिए। नील रॉक थोड़ा सा रिस्की है। बैटर सेक्शन में आपको स्टफ्स की मैंने जो बात करी थी, बैटिंग फर्स्ट में ट्राई करना, वरना ट्राई मत करो, क्योंकि साउथ अफ्रीका की बैटिंग अच्छी खासी है टॉप ऑर्डर में, बट आयरलैंड की बॉलिंग अटैक में थोड़ी सी धार कम है, क्योंकि सीरीज में मकार्थी नहीं खेल रहे, बैरी डिलेनी नहीं खेल रहा जो विकेट टेकर रहा है, जॉश लिटिल तो खैर बहुत बड़ा मिस है उनके लिए। ट्रैक्टर को मैंने ले लिया, ब्रिट्स के इंपॉर्टेंट अगर खेलते हैं, रॉस आदिर को ग्रैंड लीग में ट्राई करना, एडन मार्करम, कर्टस कैम्फर दोनों इंपॉर्टेंट, और पैट्रिक क्रूगर जो लास्ट गेम में मैंने छोड़ा बहुत महंगा पड़ा, मार्क आदिर वरना बहुत अच्छा मैच जाता। Mark Adair, Craig Young, Craig Young आप प्रीफर कर सकते हो। अभी फिलहाल मैं Ottniel Baartman, Lizaad Williams, Bjorn Fortuin लेके जा रहा हूँ। ये टीम बन चुकी है। कैप्टनसी में सबसे बड़ी ऑप्शन आपके लिए होगा इस गेम में। फिर से मैं वही कहूँगा, बैटमैन को ट्राई करना। सत्रह ओवर डाला था, एक ओवर इसका बचा था, अगर सत्रह ओवर अच्छा डालता, बीसवां भी डालता है तो उन्नीसवां डालता, वहाँ पर इसको एक दो विकेट गारंटीड मिलते, इसके होते कुछ अस्सी पॉइंट्स के आसपास, अस्सी नब्बे।
तो आप चाहे तो उसको कैप्टन कर सकते हैं। अगर आयरलैंड पहले गेंदबाजी कर रही है, मार्क आदिर से बेहतर कैप्टनसी ऑप्शन नहीं मिलेगा। कारण यह है कि मार्क आदिर आपको दो डेथ में डाल के देगा, ऊपर से बैटिंग भी बहुत अच्छी कर लेता है। तो फिलहाल मैं मान के चल रहा हूँ आयरलैंड पहले बॉलिंग कर रही है तो captain Mark Adair, vice captain I mean vice captain में कर देता हूँ मार्क आदिर और कैप्टन मार्करम को कर देता हूँ। तो ये टीम बनेगी। देखते रहिए Stats Guruji. रिकल्टन और रिजा हेंड्रिक्स फिर से टॉप ऑप्शन है कैप्टनसी के लिए, जो बहुत से अपोनेंट बना के भी आएंगे और अच्छा ऑप्शन भी है रिकल्टन और रिजा, तो इसको भी ट्राई कर लेना। तब तक देखते रहिए Stats Guruji. See soon, love you and all the best for this game.